पटना में दिन दहाड़े कोचिंग क्लास करके लौट रही 9वीं क्लास की छात्रा को अपराधी ने गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया है और फिर वो फरार हो गया। पूरा मामला पास में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया। सीसीटीवी की ये तस्वीर आपके सामने है। सबसे पहले देखिए किस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया ये लड़का जो पहले से ही वहां पर मौजूद है, और देखिए लड़की का पीछा करते हुए उस पर फायरिंग कर देता है। एक बार फिर से आपको दिखाएंगे, लड़की जैसे ही इस सुनसान गली की तरफ बढ़ती है, लड़का पहले से ही वहां पर मौजूद है, थैले में से निकालता है हथियार और फायर करके दौड़ता चला जाता है। इस तस्वीर को देखकर अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि पहले से बाकायदा रेकी करके ये पूरा प्लान इस युवक की तरफ से बनाया गया होगा। 9वीं की छात्रा कोचिंग करके वापस लौट रही थी, दिन का वक्त, सुबह का वक्त बताया जा रहा है जब लड़की वापस लौट रही थी, और जैसे ही मुख्य सड़क के बराबर में जो पतली गली है उस तरफ लड़की मुड़ती है, वहीं पर घात लगाकर ये लड़का इस 9वीं क्लास की छात्रा पर फायर कर देता है। हम सीधे रुख करते हैं, मेरे साथ मेरे सहयोगी शशांक इस वक्त मौजूद है और अपडेट्स के साथ। शशांक, सबसे पहले बताइए कि छात्रा की हालत कैसी है और ये जो आरोपी है इसको लेकर क्या अभी तक कोई सुराग पुलिस के हाथ लगा है?
देखिए, छात्रा जो है गंभीर रूप से घायल हुई है। उसको सिर पे पीछे गोली मारने की कोशिश की गई थी, लेकिन पीछे गर्दन पे गोली लगी। अभी अस्पताल में भर्ती है और गंभीर रूप से वो घायल है। और जहां तक जो लड़के ने गोली चलाई है वो अब तक पुलिस के गिरफ्त में नहीं आया है, वो पैदल चलकर फरार हो गया। तो सोचिए किस तरह से अपराधी जो है बिहार में बेखौफ हो गए हैं। मामला पुलिस के तरफ से प्रेम प्रसंग का बताया जा रहा है कि वो लड़का उसको रोकने की कोशिश किया, वो रुकी नहीं, उसके बाद उसने गोली चलाया। और देखिए वो लड़का एक बड़ी घटना को अंजाम देने के मकसद से आया था, ये साफ दिख रहा है। चेहरे पर उसने टोपी लगा रखी थी, मास्क पहन रखा था कि कोई उसे पहचाने नहीं, और गोली मारकर वो पैदल चलकर फरार हो गया। अब तक उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। ये लड़की जो है 15 वर्ष है, काजल नाम है इसका, ये 9वीं क्लास में पढ़ती है और बहुत ही गरीब घर की है ये। इसके पिता जो है वो सब्जी बेचने का काम करते हैं। अब ये फिलहाल अस्पताल में है, लेकिन वो लड़के को अब तक गिरफ्तार जो है नहीं किया गया है। पुलिस की तरफ से प्रेम प्रसंग का एंगल दिया जा रहा है, लेकिन अभी पुख्ता तौर पर ये प्रेम प्रसंग का एंगल है नहीं, ये जांच के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि वो कोचिंग से जब लौट रही थी तो उसको इसने रोकने की कोशिश की है। 33 सेकंड का वो सीसीटीवी फुटेज है वो दिख रहा है। लड़के ने रोकने की कोशिश की, वो रुकी नहीं है। उसके बाद उसने उसके पीछे सर पर गोली मारने की कोशिश की, लेकिन गर्दन में लगी है। तो अब इतने छोटे लड़के के पास बंदूक कहाँ से आ रहा है, किसके संपर्क में वो था, या कोई अपराधी तो नहीं है, ये जब जांच क्लियर हो जाएगा तब पता चलेगा। लेकिन अभी यही है कि वो गिरफ्तार है और पुलिस इसे प्रेम प्रसंग का एंगल दे रही है। लड़की अभी भी जो है बेहोशी के हालत में और गंभीर रूप से जो है पूरी तरह से वो घायल है। होश में आती है तो अपना वो बयान देगी, उसके बाद हो सकता है इस मामले में कुछ आगे पटक्षेप हो, लेकिन पुलिस अभी भी उसको पकड़ने में नाकाम रही। अब जिस तरह से देखिए सरकार, जब नई सरकार बनी है उसके बाद से अलग अलग जिलों में बाकायदा बीजेपी की तरफ से भी एक लिस्ट जारी की गई थी कि एक दर्जन हत्या हुई है, लेकिन ये अभी हत्या का मामला नहीं है।
शशांक, बिल्कुल, मैं शशांक आपके पास आपके पास लौटूंगी। ये जो आरोपी है वो अभी भी पुलिस की गिरफ्त में नहीं आ पाया है। पुलिस लेकिन क्या इस आरोपी की शिनाख्त अब तक कर पाई है, इसके बारे में भी आपसे जानकारी लेंगे। और जिस तरीके से पूरा मामला राजनीतिक तौर पर अब गरमा रहा है उस पर भी आगे चर्चा करेंगे। लेकिन मुझे लगता है सबसे पहले जरूरी हो जाता है इस वीडियो को देखना। जरा एक बार फिर से आप ये वीडियो देखिएगा, ये शुरू से हम वीडियो दिखाते हैं आपको। ये देखिए, ये लड़की है, ये लड़की आ रही है, सड़क ये मुख्य सड़क है, इस तरफ जो चल रही है वहां पर गाड़ियां चल रही हैं, आवाजाही जिस तरीके से सुबह के वक्त होती है बिल्कुल उसी अंदाज में हो रही है। ये पहले से ही लड़का जो है वो यहां पर मौजूद है, मतलब ये सुनसान गली जहां से शुरू हो रही है वहां पर ये लड़का पहले से ही मौजूद था। जैसे ही लड़की आगे बढ़ती है लड़का चुपचाप पीछे पीछे उसके चलने लगता है, अपने थैले में से झुककर कुछ निकालता है और वो हथियार होता है और सीधे नजदीक से, जिसको कहते हैं ना बिल्कुल पॉइंट ब्लैंक रेंज, बिल्कुल नजदीक से लड़की पर गोली चला देता है और फिर वहां से फरार। तो इस तरीके से इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया। देखिए किस तरीके से फरार हो गया। अच्छा, आसपास जो लोग हैं वो जिस तरीके से सुबह के वक्त अपने काम में व्यस्त होते हैं उसी तरीके से व्यस्त हैं, किसी को पता भी नहीं चला कि हुआ क्या। सुनसान गली में इस लड़के ने इस तरीके से लड़की को गोली मारी और फिर वो फरार हो गया। मुझे लगता है कि इस वीडियो में एक शख्स आपको दिखेगा थोड़ी देर बाद जब गोली चलने की आवाज आएगी, वो यहां पर खड़ा है, तो ऐसा लगता है उसने शायद गोली की आवाज सुनी, वो कुछ चौंका। इस शख्स की मैं बात कर रही हूं, ये जरा सा रुका भी, इसने उस तरफ देखा भी। अब ये स्कूली छात्र भी हो सकते हैं जो साफ तौर पर इस वीडियो में नजर नहीं आ रहे हैं क्योंकि सुबह का वक्त बताया गया है। लेकिन कुल मिलाकर कहीं ना कहीं जो बिहार के अंदर विपक्ष की तरफ से आरोप लगाया जा रहा था कि साहब ये जंगल राज की आहट है जो दोबारा सुनाई पड़ने लगी है, उसको विपक्ष के उन आरोपों को अब और बल मिलेगा इस घटना के बाद, जिस तरीके से दिन दहाड़े ये घटना अंजाम दी गई है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।